तो जैसा कि मैं आप लोगों को अभी बतला रहा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट टैक्स तब लेती है एक साथ, यानी कि सीजीएसटी और एसजीएसटी किसी भी प्रोडक्ट पे एक साथ तब अप्लाई होता है जब आपका सप्लाई जो है किसी भी प्रोडक्ट का वो इंट्रा स्टेट हो, यानी कि उसी स्टेट में बने और उसी स्टेट में सेल आउट हो जाए, ठीक है। और आईजीएसटी कब लगता है? जब आपका इंटर स्टेट हो, यानी कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में अगर किसी गुड्स गुड्स का सेल और परचेज हो रहा है तब उस केस में आप क्या लगाओगे? इंटर स्टेट लगाओगे, यानी इंटीग्रेटेड आईजीएसटी लगाओगे जीएसटी, ठीक है। तो ये रही बातें। अब दूसरा जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है कि मान लीजिए कि आप किसी भी प्रोडक्ट को खरीदते हो, ठीक है, मान लीजिए कि टेन थाउजेंड में खरीदते हो, ठीक है, दस हज़ार रुपया में आप किसी ने किसी भी प्रोडक्ट को आप खरीद लिए और ख़रीदने के बाद जो है वो आप क्या किए कि उसमें आप टैक्स लगा दिए एटीन परसेंट का, है ना, उसमें जीएसटी है, मान लीजिए कि आप लोगों ने लगा दिया एटीन परसेंट का, ठीक है। अब उस केस में तो कंफ्यूजन ये हो रहा है कि मान लीजिए कि वो बात चल रही है झारखंड की, ठीक है, कि झारखंड में ही बना और झारखंड में ही बिक गया, उस केस में क्या होगा, आप कैसे उसको डिवाइड करोगे, ठीक है। तो कोई भी जीएसटी जब किसी भी प्रोडक्ट पे लगता है, ठीक है, और इंटर स्टेट लगता है, यानी कि स्टेट के अंदर में लगता है, है ना, तो उस केस में जो है सीजीएसटी और एसडी जो है, एसजीएसटी है, जीएसटी को बराबर बराबर भागों में बांट लेता है। यानी कि अगर जीएसटी 18 परसेंट का लगा है तब उस केस में आपका सीजीएसटी 9 परसेंट में चला जाएगा और एसजीएसटी 9 परसेंट में चला जाएगा, ठीक है। यानी कि जो भी प्रोडक्ट का टैक्स वसूलेगा कोई भी दुकानदार, ठीक है, वो क्या करेगा, आधा दे देगा सेंट्रल गवर्नमेंट को और आधा दे देगा स्टेट गवर्नमेंट को। यही रूल है, ठीक है, दोनों के बंटवारा के बीच का। यानी कि अगर विद इन द स्टेट होता है तो, और अगर इंटर स्टेट होता है यानी कि वन स्टेट और अनदर स्टेट में, तो वो टोटल 18 परसेंट चला जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट को। अब वो डिसाइड करेगा कि वो उसको क्या करना है, है ना, दोनों को बराबर बराबर बांटना है या किसी को कम या किसी को ज़्यादा बांटना है। ये पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में होता है, यानी इंटीग्रेटेड के केस में। लेकिन अगर इंट्रा स्टेट में अगर हो तो इस तरीके का कोई बात नहीं होता है, वो दोनों बराबर बराबर आपस में बांट लेते हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका जीएसटी का जो कुछ कुछ जो मेन मेन थिंग्स था वो सब सारा। अब हम लोग कुछ क्वेश्चन करते हैं तो क्वेश्चन से वो ज़्यादा क्लियर हो पाएगा, ठीक है। तो आइए कुछ क्वेश्चन करते हैं हम लोग और क्वेश्चन से क्लियर करते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है वो आपके एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है, यानी सलीना पब्लिकेशन का एक्सरसाइज नंबर वन का क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं अभी करूंगा आपका इंट्रा स्टेट का, उसके बाद फिर एक मैं क्वेश्चन करूंगा इंटर स्टेट का, ठीक है। उसके बाद आप लोग क्वेश्चन खुद से सॉल्व करके देखिएगा, सॉल्व क्वेश्चन नहीं होगा उसके बाद मैं आप लोगों को बतलाऊंगा, ठीक है।
नेक्स्ट, तो क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले दो से तीन बार पढ़े तो उससे क्या होगा कि आपका जो भी क्वेश्चन में आस्किंग होगा वो आपको पता चल जाएगा और आपको बनाने में आसानी होगी, ठीक है। तो बात क्या है, बात है कि for the following transaction within Delhi, ठीक है, बात क्या चल रही है, विद इन दिल्ली की चल रही है, यानी कि दिल्ली के अंदर का बात चल रहा है, ठीक है, विद इन दिल्ली, यानी कि हो सकता है वो प्रोडक्ट आपका दिल्ली में ही बना होगा और दिल्ली में ही बिक गया होगा, ठीक है। तो filling the blanks find the amount of bill, ठीक है, आपका जो भी ये ब्लैंक्स है उस, उसको आपको भरना है और आपको अमाउंट ऑफ बिल या लास्ट में अमाउंट ऑफ बिल निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया हुआ क्या है, आपका दिया हुआ है कि जो मार्क प्राइस है, यानी कि कोई जो ऑब्जेक्ट है, है ना, उसमें जो मार्क किया हुआ है प्राइस वो कितना है, ट्वेल्व थाउजेंड है, ठीक है। और डिस्काउंट परसेंट जो दिया गया है वो कितना दिया गया है, थर्टी परसेंट दिया गया है। और जीएसटी जो लगा है वो कितना है, एटीन परसेंट है। तो सबसे पहले बात यह है कि ये आपको ढूंढना होगा कि क्वेश्चन में मतलब आपका इंट्रा स्टेट हो रहा है या इंटर स्टेट हो रहा है। तो सिर्फ दिल्ली की बात हो रही है, इसका मतलब क्या है कि इंट्रा स्टेट हो रहा है। और जब इंट्रा स्टेट का बात होता है तब वहाँ आईजीएसटी नहीं लगता है, सिर्फ सीजीएसटी लगता है और एसजीएसटी लगता है। तो मैं आप लोगों को बतलाया भी था कि अगर आप लोगों को परसेंटेज निकालना आता है तो ये बहुत ही आसान है। देखो कैसे, सबसे पहले हम लोग निकालेंगे कि भाई प्रोडक्ट में डिस्काउंट कितना दिया गया, तो मार्क प्राइस कितना था ट्वेल्व थाउजेंड और डिस्काउंट कितना दिया गया थर्टी परसेंट, है ना। तो कितना डिस्काउंट दिया गया होगा टोटल, तो ट्वेल्व ट्वेल्व थाउजेंड का रुपीज ट्वेल्व थाउजेंड का थर्टी परसेंट डिस्काउंट दिया गया होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, ट्वेल्व थाउजेंड का थर्टी परसेंट निकालते हैं, है ना। तो कैसे सॉल्व करोगे, ट्वेल्व थाउजेंड है ना इंटू थर्टी बाई हंड्रेड, ठीक है। तो one zero one zero one zero one zero cut out हो गया, है ना, यानी कि ये हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स हंड्रेड। तो रुपीज़ थर्टी सिक्स हंड्रेड जो है वो क्या दिया गया, डिस्काउंट दिया गया, ठीक है। अब अगर सेलिंग प्राइस की बात करते हैं, ठीक है, तो उसका मार्क प्राइस था ट्वेल्व थाउजेंड और उसमें छत्तीस सौ रुपये यानी thirty six hundred rupees discount दिया जा रहा है, तो उसको बेचा कितना में जाएगा, तो सेलिंग प्राइस आपके केस में आपका क्या हो जाएगा, एमआरपी, जो भी एमआरपी होगा माइनस जो भी डिस्काउंट मिला होगा, ठीक है, जो भी डिस्काउंट मिला होगा। तो कितना एमआरपी कितना है, ट्वेल्व थाउजेंड, है ना। इसमें क्या करेंगे, थर्टी सिक्स हंड्रेड को जीरो में जीरो गया तो जीरो जीरो, टेन में से ये फोर एट, है ना, यानी कि एटी फोर हंड्रेड, ठीक है। इसका मतलब क्या है, उसका सेलिंग प्राइस जो है वो एटी फोर हंड्रेड है। उसके बाद अगर सीजीएसटी की बात करेंगे तो मैं बतलाया था कि अगर कोई भी प्रोडक्ट विद इन the state में अगर सेल आउट होता है, यानी कि उसका मैन्युफैक्चरिंग होने के बाद जो है वो सेल आउट हो जाता है सेम स्टेट में, तब उस केस में सीजीएसटी और एसजीएसटी जो भी टैक्स का जीएसटी जो भी लगता है वो बराबर भागों में बढ़ जाता है, है ना। तो 18 परसेंट टोटल था, तो सीजीएसटी कितना हो जाएगा, 9 परसेंट, है ना। एसजीएसटी भी कितना हो जाएगा, 9 परसेंट। आईजीएसटी तो जीरो हो जाएगा आपका, है ना, चूंकि इंटर स्टेट की बात हो नहीं रही है, इंट्रा की बात हो रही है। तो नाइन परसेंट ऑफ क्या निकालेंगे, एटी फोर हंड्रेड, है ना, nine percent of eighty four hundred और nine percent of eighty four hundred, ठीक है। एक निकालेंगे तो दोनों आपका सॉल्व हो जाएगा। निकाल लेते हैं, nine by hundred into eighty four, two zero two zero cancel हो गया आपका, है ना। एटी फोर को नाइन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ गया, सेवन फिफ्टी सिक्स, ठीक है, seven fifty six rupees seven fifty six, ठीक है। ये भी आपका कितना हो जाएगा, रुपीज़ सेवन फाइव सिक्स। अब अगर आईजीएसटी तो हो गया, अब अगर अमाउंट ऑफ बिल की बात करेंगे हम लोग तो क्या होगा कि टोटल जो मनी इंक्लूडिंग जीएसटी, यानी कि जो भी उसका सेलिंग प्राइस था उसमें हम लोग क्या करेंगे कि सी जी एस टी और एस जी एस टी को ऐड कर देंगे। क्योंकि हम लोग जब भी कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो गवर्नमेंट को टैक्स भी देना पड़ता है, यानी कि प्रोडक्ट पे जितना सेलिंग प्राइस है या मार्क प्राइस जो भी है उसको टैक्स के साथ ऐड कर देना है, तो वो आपका अमाउंट ऑफ बिल निकल जाएगा। तो वो कितना हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आपका eight four zero zero plus seven five six plus seven five में सिक्स, ठीक है। अब सेवन फाइव सिक्स को अगर आप टू बार कर दो तो six six twelve, five five ten, one eleven, seven seven fourteen, one fifteen, यानी कि फिफ्टीन ट्वेल्व जो है वो आपका क्या लग जा रहा है, टैक्स लग जा रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका eight four zero zero plus one five one two, that is two one nine nine, है ना, यानी कि रुपीज़ नाइनटीन ट्वेल्व, है ना, यानी कि नौ हज़ार नौ सौ बारह रुपये में वो प्रोडक्ट को दिल्ली के अंदर में ही बेचा जाएगा। जब क्या होगा, डिस्काउंट उसको मिलेगा थर्टी परसेंट का और जीएसटी लगेगी एटीन परसेंट की, और प्रोडक्ट का रेट कितना होगा, ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है वो कोई भी क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हो इंट्रा स्टेट वाला, है ना। इंट्रा स्टेट में क्या करना है, डायरेक्ट आईजीएसटी को जीरो मान लेना है और जो भी उसका जीएसटी लग रहा होगा उसको आप क्या करोगे, दो बराबर भागों में बांट दोगे और बाकी अकॉर्डिंगली आप क्वेश्चन में जो भी बोले उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को क्या करना है, चलना है। तो इस तरीके से आप जो है वो कोई भी क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो आइए इसके बाद हम लोग एक क्वेश्चन करते हैं जो इंटर स्टेट की बात होगी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि for the following transaction Delhi to Jaipur fill in the blanks to find the amount of bill, ठीक है। आपका जो है वो क्या दिया हुआ है, एमआरपी दिया हुआ है, डिस्काउंट परसेंट दिया हुआ है और जीएसटी दिया हुआ है, ठीक है। और बात कहाँ से कहाँ की हो रही है, दिल्ली से जयपुर की हो रही है, यानी कि हो सकता है वो प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग जो है वो दिल्ली में हुआ होगा और वो जयपुर में जा करके बिक गया, ठीक है। तो जब कोई एक स्टेट में मैन्युफैक्चर होता है और दूसरे स्टेट में जब वो बिक जाता है, सेल आउट हो जाता है, तब उस केस में मैं आप लोग को बतला चुका हूं कि इंटर स्टेट वाली कॉन्सेप्ट लगाएंगे हम लोग। और जब इंटर स्टेट की बात करते हैं, ठीक है, तो उस केस में हम लोग जो है वो निकालते हैं कि भाई सीजीएसटी लग रहा है, एसजीएसटी लग रहा है या आईजीएसटी लग रहा है, ठीक है। तो जब इंट्रा की बात होती है तो मैं बार बार बतला चुका हूं कि एसजीएसटी और सीजीएसटी लगाएंगे, लेकिन अगर इंटर की बात होगी यानी दो स्टेट के बीच की बात होगी तब वहां पे हम लोग क्या लगाएंगे, सिर्फ आईजीएसटी लगाएंगे, ठीक है। तो अगर हम लोग फाइंड आउट करें तो क्या क्या फाइंड कर सकते हैं, सबसे पहला निकाल सकते हैं कि डिस्काउंट कितना मिला होगा, ठीक है। दूसरा उसका सेलिंग प्राइस क्या होगा, तीसरा हम लोग निकाल सकते हैं कि उसकी आईजीएसटी क्या होगी, ठीक है। और चौथा हम लोग निकाल सकते हैं कि उसका अमाउंट ऑफ बिल क्या होगा, अमाउंट ऑफ बिल क्या होगा, ठीक है। ये आईजी सीजीएसटी और आईजीएसटी ज़ीरो हो जाएगा इस केस में, सीजीएसटी ज़ीरो भी हो जाएगा और आपका एसजीएसटी भी ज़ीरो हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि ये ट्रांजैक्शन दिल्ली से जयपुर का हो रहा है, यानी कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट का हो रहा है। तो आइए एक एक करके हम लोग देखते हैं कि कितना का डिस्काउंट मिला, कितना उसका सेलिंग प्राइस था, कितना आईजीएसटी था और अमाउंट ऑफ बिल कितना निकल करके आया, ठीक है। तो एमआरपी कितना है, पचास हज़ार रुपया है, और कितना डिस्काउंट दिया गया है, ट्वेंटी परसेंट। तो हम लोग निकालेंगे डिस्काउंट, तो कितना का, पचास हज़ार रुपया का ट्वेंटी परसेंट है ना, तो वो कितना हो जाएगा, टेन परसेंट आपका हो जाएगा फाइव थाउजेंड और ट्वेंटी परसेंट आपका हो जाएगा लगभग टेन थाउजेंड, ठीक है। यानी कि दस हज़ार रुपया का उसको डिस्काउंट दिया गया है ना। आप ट्वेंटी परसेंट निकाल लोगे फिफ्टी थाउजेंड का, आप देखोगे कि टेन थाउजेंड के इक्वल वो क्या हो रहा है आपका आ रहा है, ठीक है। अगर सेलिंग प्राइस की बात करेंगे तो सेलिंग प्राइस में आप लोगों को बतलाया था जो भी एमआरपी होता है, है ना, जो भी एमआरपी होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, डिस्काउंट को माइनस कर देते हैं। तो एमआरपी आपका था रुपीज़ फिफ्टी थाउजेंड, उसमें हम लोग रुपीज़ क्या करेंगे, टेन थाउजेंड को माइनस कर देंगे, तो कितना आ जाएगा वो, लगभग फोर्टी थाउजेंड है ना, या कहो फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। अगर आईजीएसटी की बात करेंगे तो यहाँ तो बंटवारा होना नहीं है, मतलब कि सीजीएसटी और आईजीएसटी में वो बटेगा नहीं, तो वो डायरेक्ट कितना हो जाएगा, twenty eight percent of selling price, है ना। तो सेलिंग प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस है आपका फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड है ना, तो वो आपका आ जाएगा इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड के इक्वल, ठीक है। आप निकाल के देख लोगे इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड के इक्वल, ठीक है। और अमाउंट ऑफ बिल की अगर बात करेंगे तो टोटल जो सेलिंग प्राइस होता है और जितना आईजीएसटी होता है, यानी कि SP plus GST, GST मतलब क्या, आपको ये ढूंढना है कि आईजीएसटी लग रहा है जीएसटी लग रहा है, तो आप जनरली जीएसटी लिखो, है ना। जीएसटी में आपका आइदर वो आईजीएसटी हो सकता है, सीजीएसटी और एसजीएसटी का सम हो सकता है, ठीक है। तो selling price plus GST, GST में कौन सा, तो आईजीएसटी, ठीक है, यानी integrated goods and services tax, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस कितना था, रुपीस था आपका फोर्टी थाउज़ेंड है ना? प्लस ये कितना है? इलेवन थाउज़ेंड टू हंड्रेड ठीक है? तो ये आपका कितना हो जाएगा? Fifty one thousand two hundred fifty one thousand two hundred तो इक्यावन हज़ार दो सौ रुपये में वो प्रोडक्ट आपका क्या है? वो बिक जाएगा, ठीक है? तो इसके पहले मैं जो एग्जांपल आप लोग को दिया था, वो दिया था विद इन दिल्ली का। और ये जो मैं एग्जांपल दिया, वो क्या दिया? आपका दिया दिल्ली से जयपुर का, ठीक है? इसी तरीके से ये एक एक का एग्जाम्पल था, जैसे एक प्रोडक्ट का एग्जाम्पल था, यहाँ पे जो दिया हुआ था एमआरपी एक प्रोडक्ट था। हो सकता है कि कोई दुकानदार आ, किसी मैन्युफैक्चरर के पास जाए और वो जो है दस प्रोडक्ट को एक साथ खरीदे, है ना? तो उस तरीके का भी क्वेश्चन आपके बुक में दिया हुआ है, तो आप लोग बहुत ही ईजिली जो है सॉल्व कर सकते हो।